तो आज है 26 नवंबर और आज का मोस्ट Important current affair लेकर आया हूँ। आज का PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं और लास्ट में दो क्विज करूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पिछले वीडियो के करंट अफेयर का दो मिनट में रिवीजन कर लीजिए और फ्रेंड्स वीडियो के लास्ट में प्रीवियस मंथ से भी टॉप टेन करंट अफेयर का रिवीजन कराऊंगा, तो वीडियो का अंत तक जरूर देखना। रिवीजन काफ़ी जरूरी है, तो रिवीजन आप लोग किया करिए। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना ने पुंछ लिंक अप डे कब मनाया? तेईस नवंबर को। राज्यपालों के पचासवें वार्षिक सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? नई दिल्ली में। बीस साल में पहली बार किस भारतीय ने घुड़सवारी में ओलंपिक कोटा हासिल किया है? फवाद मिर्जा ने। 2020 में ओलंपिक खेलों का आयोजन टोक्यो में किया जाएगा। 24 नवंबर को कैलाश चंद्र जोशी का 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया। वे किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? मध्य प्रदेश के। ये मध्य प्रदेश के नौवें सीएम थे, 1977 से लेकर 1978 तक। भारतीय जनता पार्टी के नेता थे। स्कूली स्तर पर खेल प्रतिभाओं को निखारने के लिए किस राज्य ने अंडर 16 प्रांतीय ओलंपिक शुरू करने की घोषणा की है? मध्य प्रदेश ने। इसी के साथ साथ मध्य प्रदेश की सरकार ने खिलाड़ियों के लिए राज्य के नौकरियों में पाँच प्रतिशत आरक्षण देने की भी घोषणा की है। हाल ही में भारत सरकार द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार जनवरी से मार्च 2019 के तिमाही के दौरान शहरी बेरोजगारी दर कितनी रही? 9.3 प्रतिशत। तेईस नवंबर को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहां पर दो दिवसीय एक सौ बहत्तरवीं डिफेंस पेंशनर्स अदालत का उद्घाटन किया? लखनऊ में। हाल ही में दुबई में आयोजित पेशेवर मुक्केबाजी में विजेंदर सिंह ने किसे हराकर लगातार बारहवीं जीत दर्ज की है? चार्ल्स एदामू को हराकर। ये घाना के हैं चार्ल्स एदामू। भारत सरकार ने विजयनगर नहर सिंचाई परियोजना के लिए किस बैंक के साथ इक्यानवे मिलियन डॉलर यानी नौ करोड़ दस लाख डॉलर ऋण हेतु समझौता किया है? एशियाई विकास बैंक के साथ। विजयनगर नहर सिंचाई परियोजना कर्नाटक में स्थित है। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया भारत शिक्षा परिषद की बैठक के किस संस्करण का आयोजन नई दिल्ली में किया गया? ये पांचवां संस्करण था। हाल ही में मनीषा कुलश्रेष्ठ को किस उपन्यास के लिए अट्ठाईसवें बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? स्वप्न पाश इनकी एक उपन्यास है, इसी उपन्यास के लिए इन्हें अट्ठाईसवें बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये पुरस्कार के के बिरला फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है, सिर्फ राजस्थानी लेखकों को। ठीक है। International association of athletics federation का आधिकारिक तौर पर नाम बदलकर क्या रखा गया है? इसका नाम बदलकर कर दिया गया है वर्ल्ड एथलेटिक्स। अब चलिए आज का करंट अफेयर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने स्कॉटिश ओपन 2019 का खिताब जीत लिया है पुरुष एकल वर्ग में? भारत के लक्ष्य सेन ने यह खिताब जीता है। ऑप्शन ए सही उत्तर है।
किसको हराकर? इन्होंने यगोर कोएलहोको को हराकर ये खिताब जीता है। यगोर कोएलहोको ये ब्राजील के हैं, ठीक है। इस तरह से स्कॉटिश ओपन का खिताब जीतने वाले लक्ष्य सेन भारत के चौथे खिलाड़ी बन गए हैं। इसके पहले भारत के आनंद पवार, अरविंद भट्ट तथा गोपी चंद ये खिताब जीत चुके हैं। लक्ष्य सेन उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं। आपको बता दें कि इसी वर्ष इन्होंने Saarlorlux open, Dutch open तथा बेल्जियन इंटरनेशनल टूर्नामेंट का खिताब भी जीता है। किस क्रिकेट अंपायर द्वारा लिखित पुस्तक फाइंडिंग द गैप्स का हाल ही में विमोचन किया गया है? तो फाइंडिंग द गैप्स पुस्तक के लेखक हैं साइमन टॉफेल, ये ऑस्ट्रेलिया के अंपायर हैं, ठीक है। हाल ही में ये पुस्तक लॉन्च हुई है, ध्यान में रखिएगा। साइमन टॉफेल इस पुस्तक के लेखक हैं। भारतीय नौसेना की प्रथम महिला पायलट कौन बनी है? तो भारतीय नौसेना की प्रथम महिला पायलट बनी है लेफ्टिनेंट शिवंगी। ऑप्शन सी सही उत्तर है। 2 दिसंबर 2019 को भारतीय नौसेना में ये प्रथम महिला पायलट के तौर पर शामिल हो जाएंगी और ये fixed wing Dornier surveillance jet को उड़ाएंगी, ठीक है। लेफ्टिनेंट शिवांगी किस राज्य से बिलोंग करती हैं? बिहार से। ऑप्शन में और भी नाम है, इन सभी ने इसी वर्ष कोई ना कोई उपलब्धि हासिल किया है, जैसे कि भावना कंठ, ये भी बिहार से बिलोंग करती हैं और इन्होंने इसी वर्ष भारतीय वायुसेना की प्रथम महिला पायलट बनी। युद्ध मिशन के लिए भारतीय वायुसेना की प्रथम महिला पायलट बनी है भावना कंठ। वहीं मोहना सिंह, ये उत्तर प्रदेश से बिलोंग करती हैं और इसी वर्ष दिन के समय में हॉक एडवांस जेट में मिशन को अंजाम देने वाली ये प्रथम महिला पायलट बनी है, ठीक है। वहीं अवनी चतुर्वेदी, ये मध्य प्रदेश से बिलोंग करती हैं और इसी वर्ष इन्होंने अकेले फाइटर जेट को उड़ाया है। इस तरह से अकेले फाइटर जेट को उड़ाने वाली ये भारत की प्रथम महिला पायलट बनी है। इन्होंने मिग 21 बाइसन जेट को उड़ाया, ठीक है। यहाँ पे भारतीय नौसेना का बात की है, इसके बारे में जान लेते हैं। गठन हुआ था 1612 ईस्वी में, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। तीनों सेनाओं का मुख्यालय नई दिल्ली में है। चीफ हैं यानी भारतीय नौसेना चीफ हैं करमबीर सिंह, वाइस चीफ हैं जी अशोक कुमार। हर वर्ष भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है 4 दिसंबर को। किस स्थान पर पाए जाने वाले दो सींग वाले अंतिम मादा गैंडे का हाल ही में निधन हो गया है? तो ये सुमात्रा द्वीप पर पाया जाने वाला दो सींग वाला अंतिम मादा गैंडा था, इसका हाल ही में निधन हो गया है। इसका नाम ध्यान में रखिएगा, इसका नाम था ईमान, ठीक है, इसका नाम ईमान था। इसकी उम्र 25 वर्ष थी और कैंसर की वजह से इसकी मृत्यु हुई है। तो ये एकमात्र सुमात्रा प्रजाति का मादा गैंडा था। अब जो भी गैंडे बचे हैं सुमात्रा प्रजाति के, वे सभी नर गैंडे बचे हैं।
किस पुरुष खिलाड़ी को हाल ही में world athlete of the year 2019 खिताब से नवाजा गया है? तो world athlete of the year से सम्मानित किया गया है एलियुड किपचोगे को। ऑप्शन ए सही उत्तर है। ये केन्या के एथलीट हैं और इसी वर्ष इन्होंने लंदन मैराथन में फुल मैराथन का खिताब जीता। फुल मैराथन की दूरी होती है बयालीस दशमलव एक नौ पाँच किलोमीटर। तो लंदन मैराथन का खिताब एलियुड किपचोगे ने ही जीता था और ये केन्या के हैं, ठीक है। तो इन्हें पुरुष श्रेणी में world athlete of the year 2019 से सम्मानित किया गया है। वहीं महिला श्रेणी में दलीला मोहम्मद को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दलीला मोहम्मद यूनाइटेड स्टेट्स यानी अमेरिका की ट्रैक एंड फील्ड एथलीट हैं। इन्होंने इसी वर्ष दोहा में आयोजित विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में four into four hundred relay race में स्वर्ण पदक जीता। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक सौ आठवां डेविस कप 2019 का खिताब किसने जीता है? तो एक सौ आठवां डेविस कप का खिताब जीत लिया है स्पेन ने। ऑप्शन बी सही उत्तर है। किस देश को हराकर? कनाडा को हराकर, ठीक है। तो इस डेविस कप में स्पेन की कप्तानी कर रहे थे राफेल नडाल। उन्होंने फाइनल में कनाडा के डेनिस शापोवालोव को हराया, जिसके वजह से स्पेन ने डेविस कप 2019 का खिताब जीत लिया। इस तरह से स्पेन ने छठी बार डेविस कप का खिताब जीता है। डेविस कप एक टेनिस टूर्नामेंट है। यहाँ पे राफेल नडाल का हम लोग बात किए हैं। इस वर्ष इन्होंने दो ग्रैंड स्लैम इवेंट जीते हैं पुरुष एकल वर्ग में, एक फ्रेंच ओपन और एक यूएस ओपन। अब आंसर हो गया स्पेन। इसके बारे में जान लीजिए। कैपिटल है मैड्रिड, प्राइम मिनिस्टर है पेड्रो सांचेज, यहाँ के सम्राट है फेलिप सिक्स, संसद का नाम है कोर्टेस और संसद का नाम है आ, संसद का नाम है कोर्टेस और यहाँ की मुद्रा का नाम है यूरो। हाल ही में महिलाओं के खिलाफ हिंसा को खत्म करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? तो हाल ही में ये दिवस मनाया गया 25 नवंबर को। ऑप्शन सी सही उत्तर है। हर वर्ष 25 नवंबर को ही महिलाओं के खिलाफ हिंसा को खत्म करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। 2019 का विषय ध्यान में रखिए, orange the world generation equality stand against rape, 2019 का ये विषय है। ये जो दिवस है इसको इंग्लिश में बोलेंगे international day for the elimination of violence against women, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे जो थीम है, थीम में ऑरेंज कलर का नाम क्यों लिया गया है? क्योंकि ऑरेंज जो रंग है इसको मानव अधिकारों का उल्लंघन किए बिना भविष्य का प्रतीक माना जाता है।
इस महीने में यानी नवंबर माह में कुछ इंपॉर्टेंट दिवस मनाए गए हैं। मैं सबको रिवीजन करा रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। 5 नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाया गया। वहीं 7 नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस मनाया गया। 7 नवंबर को एक और दिवस मनाया गया, शिशु सुरक्षा दिवस। 9 नवंबर को राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस मनाया गया। 10 नवंबर को विश्व विज्ञान दिवस। 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। 12 नवंबर को विश्व निमोनिया दिवस। 12 नवंबर को एक और दिवस मनाया जाता है, लोक सेवा प्रसारण दिवस भारत में। 13 नवंबर को विश्व दयालुता दिवस मनाया गया यानी वर्ल्ड काइंडनेस डे। 14 नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस मनाया गया। 14 नवंबर को एक और दिवस मनाया जाता है भारत में, राष्ट्रीय बाल दिवस। 16 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस मनाया गया। राष्ट्रीय प्रेस दिवस भी 16 नवंबर को ही मनाया जाता है। 17 नवंबर को विश्व स्मृति दिवस मनाया गया। लेकिन यहाँ पे ध्यान में रखिएगा, विश्व स्मृति दिवस हर वर्ष 17 नवंबर को नहीं मनाया जाता है, बल्कि नवंबर माह के तीसरे रविवार को विश्व स्मृति दिवस मनाया जाता है। तो इस महीने में नवंबर माह का तीसरा रविवार पड़ा था 17 नवंबर। 19 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय पुरुष दिवस मनाया जाता है। इसी दिन विश्व शौचालय दिवस भी मनाया जाता है। वहीं 20 नवंबर को विश्व बाल दिवस मनाया जाता है। 21 नवंबर को विश्व टीबी दिवस यानी विश्व टेलीविजन दिवस। 21 नवंबर को एक और दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड फिलोसॉफी डे। ठीक है, एक और दिवस मनाया जाता है 21 नवंबर को, विश्व मत्स्य दिवस यानी विश्व मछली दिवस। और 25 नवंबर को महिलाओं के खिलाफ हिंसा को खत्म करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। नुमोरा की खाद्य भेद्यता सूचकांक 2019 में भारत किस स्थान पर है? इसमें भारत 44वें स्थान पर है। ऑप्शन डी सही उत्तर है। 110 देशों की सूची में भारत 44वें स्थान पर है। पहले स्थान पे कौन सा देश है इसका आंकड़ा मुझे नहीं मिल पाया है। अगर किसी को पता हो तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। ये जो सूचकांक है इसे खाद्य मूल्यों के उतार चढ़ाव के आधार पर जारी किया गया है। खाद्य भेद्यता सूचकांक को खाद्य असुरक्षितता सूचकांक भी कहा जा सकता है। 24 नवंबर से किस राज्य में संगाई महोत्सव शुरू हुआ है? तो ये महोत्सव शुरू हुआ है मणिपुर में। तो मणिपुर का ये बहुत ही प्रसिद्ध महोत्सव है, संगाई महोत्सव। ऑप्शन ए सही उत्तर है। पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से प्रतिवर्ष आयोजित किया जाने वाला ये मणिपुर का सबसे बड़ा उत्सव माना जाता है। ठीक है, अब आंसर हो गया मणिपुर। इसके बारे में फटाफट रिवीजन करिए। मणिपुर भारत का उत्तर पूर्वी राज्य है और इसकी सीमा भारत के 3 राज्यों को छूती है, मिजोरम, असम और नागालैंड। एक कंट्री से सीमा लगती है म्यांमार से।
गठन हुआ था 21 जनवरी 1972 को। क्षेत्रफल के हिसाब से 24वें नंबर पे और जनसंख्या के हिसाब से भी 24वें नंबर पे है। और मैं आप लोगों को हमेशा बताता हूँ, जम्मू कश्मीर अब राज्य नहीं है, तो क्षेत्रफल और जनसंख्या के रैंक में एक एक रैंक कम कर दीजिएगा। साक्षरता दर है छिहत्तर दशमलव नौ चार प्रतिशत, लिंगानुपात है नौ सौ पचासी। कैपिटल इम्फाल, मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह, गवर्नर हैं नजमा हेपतुल्ला। लोकसभा सीट दो, राज्यसभा सीट एक, विधानसभा सीट साठ, जिलों की संख्या सोलह है। रामलिंगम सुधाकर मुख्य न्यायाधीश हैं। राजकीय पशु है संगाई हिरन, राजकीय पक्षी मिसिस हुमेश, राजकीय वृक्ष तून, राजकीय फूल है सिरोय कुमुदिनी। मणिपुरी नूपा पुंग चोलम तथा खम्बा थोईबी यहाँ के प्रसिद्ध लोक नृत्य हैं। मैटी तथा अंगामी जनजातियां यहाँ पर पाई जाती हैं। केइबुल लामजाओ नेशनल पार्क एक बहुत ही प्रसिद्ध नेशनल पार्क है ये मणिपुर में। चलिए अगला क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, आप लोगों से एक बात बताना चाहता हूँ, हमारा जो मंथली करंट अफेयर आता है हर महीने टॉप हंड्रेड करंट अफेयर का, अब ये वीडियो आप लोगों को हमारा एक दूसरा चैनल है एग्जाम ऑर्बिट, उस पर मिल जाया करेगा। हर महीने आप लोगों को एग्जाम ऑर्बिट पर मंथली करंट अफेयर मिलेगा, ठीक है। इस महीने का यानी नवंबर माह का टॉप हंड्रेड करंट अफेयर का वीडियो बन चुका है और एग्जाम ऑर्बिट पे आ भी चुका है, तो जो लोग देखना चाहते हैं वहाँ पे जाके देख सकते हैं, साथ साथ में PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा ही चैनल है, मैं ही उस चैनल पे पढ़ाता हूँ, तो उस चैनल को भी आप लोग जरूर सपोर्ट करिए। फ्रेंड्स, वहाँ पे आप लोगों को स्पेशल टॉपिक पे करंट अफेयर मिल जाते हैं और इस चैनल पे आप लोगों को daily करंट अफेयर मिलता रहेगा, कंटिन्यूअसली मिलता रहेगा, लेकिन उस चैनल पे करंट से रिलेटेड स्पेशल टॉपिक पे वीडियो बनाए जाते हैं एग्जाम ऑर्बिट पर। अब वहाँ पे मंथली करंट अफेयर भी आप लोगों को मिलेगा। अब चलिए देखते हैं दस नंबर क्वेश्चन। 25 नवंबर से पहली बार भारत में तीन दिवसीय राष्ट्रमंडल युवा संसद का आयोजन कहाँ शुरू हुआ है? इसका आयोजन शुरू हुआ है नई दिल्ली में। ऑप्शन बी सही उत्तर है। 25 नवंबर को शुरू हुआ है और 27 नवंबर तक इसका आयोजन किया जाएगा। और इसका आयोजन कौन कर रहा है? दिल्ली विधानसभा द्वारा इसका आयोजन किया जा रहा है, ठीक है। तो भारत में पहली बार राष्ट्रमंडल युवा संसद का आयोजन किया जा रहा है और इसमें 24 राष्ट्रमंडल देशों के प्रतिनिधि भाग ले रहे हैं, ठीक है। चीफ गेस्ट कौन बनाए गए हैं इस आयोजन में? भारत के लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला। दिल्ली विधानसभा का बात किए हैं, दिल्ली विधानसभा के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? राम निवास गोयल हैं, ठीक है। दिल्ली भारत का केंद्र शासित प्रदेश है, दो राज्यों से सीमा लगती है, हरियाणा और उत्तर प्रदेश। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं अनिल बैजल। साक्षरता दर है छियासी दशमलव दो एक प्रतिशत, लिंगानुपात है आठ सौ अड़सठ। मुख्य न्यायाधीश D N Patel, Lok Sabha seat सात, राज्यसभा सीट तीन, विधानसभा सीट सत्तर, जिलों की संख्या ग्यारह है। राजकीय पक्षी है गौरैया।
चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ताइवान में संपन्न अंडर 15 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो इस चैंपियनशिप में भारत ने कुल 28 पदक जीते हैं। ऑप्शन सी सही उत्तर है। इसमें 13 गोल्ड मेडल, 14 सिल्वर मेडल और एक ब्रॉन्ज मेडल शामिल है। ठीक है, तो अंडर 15 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया गया था? ताइवान में। ताइवान की कैपिटल है ताइपेई। यहाँ के राष्ट्रपति हैं तसाई इंगवेंग, प्रधानमंत्री हैं सु तेसेंग चांग। मुद्रा का नाम है न्यू ताइवान डॉलर। 25 नवंबर को नई दिल्ली में दो दिवसीय वायुसेना कमांडरों के सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? तो इस सम्मेलन का उद्घाटन किए केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। इस सम्मेलन में स्पेस और ड्रोन के तकनीकी में सुधार तथा भविष्य में चुनौतियां, इस पर मुख्य रूप से चर्चा की जा रही है। भारतीय वायुसेना का बात की है, इसके बारे में जान लीजिए। भारतीय वायुसेना का गठन हुआ था 8 अक्टूबर 1932 में। हर वर्ष 8 अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। वर्तमान में भारतीय वायुसेना के प्रमुख हैं राकेश सिंह भदौरिया, उप प्रमुख हैं हरजीत सिंह अरोड़ा। ठीक है, अरोड़ा। मोट्टो है नभा स्पृशम दीप्तम, touch the sky with glory. अब चलिए प्रीवियस मंथ से टॉप टेन करंट अफेयर का रिवीजन करा देता हूं। जून महीने का यह पार्ट फाइव है। पहला क्वेश्चन, किस पार्टी को निर्वाचन आयोग ने हाल ही में राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया है? नेशनल पीपुल्स पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया है। इस पार्टी का गठन हुआ था 2013 में, ठीक है, और वर्तमान में इस पार्टी के अध्यक्ष हैं कॉनराड संगमा, जो कि मेघालय के सीएम हैं। ठीक है, नेशनल पीपुल्स पार्टी इस तरह से भारत की आठवीं राष्ट्रीय पार्टी बन गई है। दूसरा क्वेश्चन है, किस राज्य के महिसार जिले में भारत का पहला डायनासोर संग्रहालय एवं पार्क स्थापित किया गया है? गुजरात में, गुजरात के महिसार जिले में। हाल ही में सेव द चिल्ड्रेन द्वारा जारी एंड ऑफ चाइल्डहुड इंडेक्स 2019 में भारत की रैंक क्या है? एक सौ तेरहवें स्थान पर है भारत। पुलिस अनुसंधान व विकास ब्यूरो के नए महानिदेशक कौन बने हैं? वी एस कौमुदी। राज्यसभा में सदन के नेता कौन बने हैं? थावर चंद गहलोत। थावर चंद गहलोत जो हैं वर्तमान में केंद्रीय मंत्री भी हैं। कौन सा मंत्रालय है इनके पास? सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय। अंतर्राष्ट्रीय बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया गया? 12 जून को। 2019 का विषय है children should not work in fields but on dreams. Forbes द्वारा जारी सबसे ज्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ियों की सूची में पहले स्थान पे कौन है? लियोनेल मेसी। ये अर्जेंटीना के फुटबॉल खिलाड़ी हैं। जून 2019 में लॉन्च देहली नोटा पुस्तक के लेखक कौन है? डी उमापति। किस राज्य के बैतूल जिले का बांचा गांव भारत का प्रथम सौर रसोई वाला गांव बन गया है? यह मध्य प्रदेश का गांव है बांचा गांव। सोलहवां एशिया मीडिया शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां किया गया था? कंबोडिया में।
अब चलिए पिछले वीडियो में जो क्विज किया था उसका आंसर बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन था, बनास किसकी सहायक नदी है? बहुत सारे लोगों ने आंसर गलत दिया था। बनास जो नदी है यह चंबल नदी की सहायक नदी है। ऑप्शन डी सही उत्तर था। दूसरा क्वेश्चन था, इंद्रावती किसकी सहायक नदी है? इसका भी आंसर बहुत सारे लोगों ने गलत दिया था। सही उत्तर था कोसी नदी। कोसी नदी की सहायक नदी है इंद्रावती। अब आज का क्विज करता हूं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। पहला क्वेश्चन, मनीषा कुलश्रेष्ठ को किस उपन्यास के लिए 28वें बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? दूसरा क्वेश्चन है, वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी बनाने में किस उत्प्रेरक का इस्तेमाल किया जाता है?